हम यह तो देखिए अभी हम बयानों की जब बात करेंगे तो इतनी लंबी फेहरिस्त है कि मैं अगर पूरे डिबेट का दौरान अगर से बयान ही पढ़ता रहा जाओं बीजेपी नेताओं के तो भी शायद वक्त कम पढ़ जाएगा हम तो सिर्फ उन लोगों की बात कर रहे ह जो बहुत प्रॉमिनेंट लीडर हैं आपकी पार्टी के जो केंदर में मंत्री हैं उनके हमने उनके काम काज की हमने आपकी कुछ बानगी दे दी भाई इसको कैसे डिफेंड करेंगे कैसे डिफेंड करेंगे इसको कियो ड़न संख्यकों को मुसल्मानों को क्यू नहीं डरना चाहिए जैंत सिंहा के इस काम से कि जो लोग गौरक्षा के नाम पर किसी की जान ले ले सकते हैं तो उससे क्यों नहीं मुसल्मानों को डरना चाहिए गलत चीज है और गलत उस पर उसको अपना खेट प्रकट कर दिया और आपके मंतरी उनको माला पहना रहा है नहीं जाना है तो उस पर उन्होंने खेट प्रकट कर दिया गिरिराज सी नवादा में जो हिंदू मुस्लिम दंगे हुए उसके जो आरोपी हैं उनको जाकर आप कहते हैं कि भाई इनको गलत तरीके से फसाया जा रहा है ठीक है भाई वहाँ अगर वहाँ सरका आपकी पार्टी की कोईलिसन गर्मेंट है आप लोग तो गठवंदन में सर को अलग बात है अरे नहीं फिरियोत को लेकर सेखुलरिजम को लेकर के लोग तंत्र को ले करके अपने समविधान आं को लेकर और इस पर उस ख़तरे में होता और कहीं साफ इमर्जेंसी जैसी आलत होती तो सशी थरूर ये बयान नहीं दे सकते हैं कि वो लोग से क्लूरिजम का सहारा लेते हैं जिनके माबाप की कोई पहचान नहीं होती है वो यहां तक कहते हैं कि मैं खुश रहूंगा कि अगर कोई खुद को मुस्लिम, इसाई, इब्राहमन, लिंगायत और हिंदू के रूप में पहचाने ना कि धर्म निर्प्यक्ष के रूप में तो भई सवाल है कि कैसे हम आस्वस्त रहें कि सब ठीग रहेगा जो आपका मंत्री जब अगर मंच पर चड़के इस तरह का बयान देता है तो हम कैसे अस्वस्त रहें कि कल को अगर आपको मौका मिल जाएगा तो आप उसमें जो सेकलरिजम का जो वैलू है आप उसको काट के अलग नहीं कर देगे है राजसभा में बहुमत नहीं है इसलिए बहुत सारी बाते अभी बहाना बना ले जाते हैं कि हम यह नहीं कर पा रहे हैं कि आप इसा करेंगे मैं कह रहा हूं लेकिन हमारा डर नाजाएज कैसे है हमारा डर निराधार कैसे है अगर आप यहां पर अपने को अपने को अपने जाती के अधार पर अपनी पहचान बताएं और उनको इस पर गर्व करना चाहिए तो हम कैसे मालने कि आपको मौका मिलेगा तो आप यह सब चीज़ें लागू नहीं पर है जनता ने मुझे मुझे मौका दिया है हमारी पार्टी को मोदी जी के नितुत में दिया उसके बाद 20 प्रदेसों में सरकारें बनी है सब जनता का विश्वास केंट की सरकार प्रदेस म हमारी सरकारों पर है और कोई ऐसा कार नहीं किया मौब लिंचिंग भी तो आप ही की सरकार में हो रहा है न सब जार्खंड में इसको बिल्कुल भी समर्थन नहीं करती कि इस तरह की घटनाए वो जो बंगाल भी खुए है ठीक बात समर्थन का सवाल नहीं है आप करें चाहे नहीं करें बयान देकर आप किसी का भी समर्थन यह आप क्या कर रहे हैं तो आपके एक्सन के बरक्सी देखा जाएगा ना आपके आपकी आपकी जो आपकी जो सोच है आपके कांगरेस को इस पर शमया चना करनी जाएंगे झाल झाल